Hello traders, welcome back to trader Sushant channel. तो ट्रेडर्स, आज का जो वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। एंड ये वीडियो में अपन एक डिटेल में लाइक MACHINE LEARNING का जो इंडिकेटर रहता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे और वो कैसे सिग्नल देता है और कैसे आप उससे बाइंग और सेलिंग कर सकते हो banknifty और nifty में। आ, वो आपको सिग्नल देगा तो उसके अकॉर्डिंगली आप कॉल और पुट बाय करने का। एंड उसका आप राइट साइड में आप यहाँ पे देखो ट्रेड स्टेटस दिख रहा है आपको, उसमें विन रेट पता चल रहा है एंड सारी चीज़ें पता चलती है। मैं आपको इसको एक बेटर वे में कैसे यूज़ करना है वो बताऊंगा और ये जो इंडिकेटर है इसको आ, कैसे लगाना है ये भी मैं आपको बताऊंगा, क्या क्या उसके, नहीं तो आपके साथ जो ये जो कोड है ये आपके साथ मैं शेयर करूँगा। आ, ये MACHINE LEARNING base like code है, आ, तो इससे आप कैसे एक अच्छे से ट्रेड ले सकते हो। आप इसको कोई भी इसमें लेके जाओ, कोई भी इंडेक्स में लेके जाओ, आप यहाँ पे विन रेट देख सकते हो, ये 65 के अबव ही रहेगा, मोस्टली 65 टू 70 के आसपास ही रहेगा इसका जो विन रेट है। देखो यहाँ पे 79 का है। एंड आप फिन nifty में भी लेके जाओ, उसका 65 टू 70 के आसपास ही बेसिक विन रेट रहने वाला है। तो ये बहुत ही बेहतरीन इंडिकेटर है, आपके सामने उसका स्टेटस दिख रहा है आपको। तो इसको यूज़ कैसे करना है, अभी एक सेकंड सिनारियो है। देखो आपको उसका ऊपर ऊपर ये चीज़ें समझ गए, आपने देख लिया, आप चले गए डायरेक्टली, तो आपको पहली बात तो ये इंडिकेटर मिलेगा नहीं, ठीक है। तो वीडियो आप पूरा देखो आपको कैसे इंडिकेटर मिलेगा, कौन सा ऑप्शन स्ट्राइक आपको बाय करना है, क्या प्रोसीजर रहेगा, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। और आरएसआई का इसमें क्या यूज़ है वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको पेशेंस से देखना है, उसके बाद ही आप डायरेक्टली ट्रेड कर सकते हो। पहले समझो क्या चीज़ है, उसके बाद ट्रेडिंग करना स्टार्ट करना। वीडियो पूरा देखोगे तो आपके डाउट्स पूरे क्लियर हो जाएंगे, नहीं तो आप कमेंट बॉक्स में डाउट पूछते रह जाओ। तो अभी आ, समझते हैं क्या डिटेल है और ये इंडिकेटर कैसे काम करता है, ठीक है। तो देखो ये जो इंडिकेटर बना है ना, ये तीन चार चीज़ों से बना है, लाइक ई एम ए बना है, उसमें ए डी एक्स से बना है, जो उसके बाद जो आर एस आई के थोड़ी चीज़, जो दो चार स्ट्रेंथ की चीज़ें हैं उससे बनाया है, ठीक है। और सुपर ट्रेंड के जो चीज़ें रहती है, ठीक है, पीरियड जैसे अपन कैलकुलेट करते हैं, उसको सारी चीज़ों को कैलकुलेट करके ये लाइन बनता है। तो आपको इस पे बेसिस पे ट्रेड कैसे लेना है ये अभी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। यहाँ पे देखो दो कलर है, एक है ब्लू कलर है और दूसरा है रेड कलर है। तो जैसे देखो ये ब्लू से रेड कन्वर्ट होता है तो आपको मतलब क्या है, इसका मतलब होता है कि यहाँ पे एक बियरिश सिग्नल है, मतलब बियरिश मार्केट होने वाला है, ठीक है। बट यहाँ पे आपको डायरेक्टली ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। आपको क्या करना है, this is a one confirmation, ठीक है। ये आपके लिए क्या है, फर्स्ट कंफर्मेशन है, ठीक है। अभी यहाँ पे भी देखो इसने यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल अच्छा बना है, यहाँ पे आपको लग रहा है कि मार्केट एक बुलिश कंफर्मेशन में आया है, तो ये आपका क्या है, फर्स्ट कंफर्मेशन है। सेकंड कंफर्मेशन क्या रहने वाला है आपका, आपको आरएसआई लगाना है। ये सिनेरियो में आपको क्या करना है, आरएसआई लगाना है। आरएसआई में आप क्या लगाओगे, आरएसआई में आपको लगाना है नॉर्मल आरएसआई। यहाँ पे मैं आपको सेटिंग में जैसे आप डालते हो वैसे वाला आरएसआई लगाना है। और यहाँ पे आपको सिर्फ देखना है ये 50 का लाइन, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी मार्क करके रखा है 50 का लाइन। ये 50 का लाइन डिफ़ॉल्ट रखना है आपको। 50 के लाइन से आपको क्या पता चलेगा, मार्केट में देखो जब भी जो भी आपका इंडेक्स रहेगा और जो भी कोई भी स्टॉक रहेगा वो समझो 50 के अबाउट ट्रेड कर रहा है, स्ट्रेंथ उसका 50 के अबाउट ट्रेड कर रहा है, और आपका जो ये वाला लाइन है ब्लू कलर का लाइन में कन्वर्ट हुआ है कैंडल क्लोज होने के बाद, तभी आपको क्या करना है, बाइंग का ट्रेड लेना है, ठीक है। फर्स्ट क्या है, ये रेड और ब्लू लाइन, ठीक है। सेकंड क्या है, यहाँ से कर्सर बराबर नहीं हो रहा है, ठीक है। सेकंड क्या है, सेकंड आपका चीज़ रहने वाली है कि आरएसआई क्या है। आरएसआई का क्या देखना है आपको, 50 का लाइन देखना है कि अबव 50 रहेगा और ब्लू रहेगा तो बाइंग में ट्रेड लेना है, नीचे 50 के रहेगा और रेड रहेगा तो आपको सेल का ट्रेड लेना है। अभी थर्ड क्राइटेरिया सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये दोनों भी पता चल गया कि बाय कैसे करना है, सेल कैसे करना है। अभी क्या करने का, कौन सा स्ट्राइक प्राइस बाय करने का, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन आएगा आपके दिमाग में, तो इसका जवाब दूंगा मैं। आपको क्या करना है, जो वीकली का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, लाइक अभी समझो अपन nifty का एग्जांपल लेते हैं, नहीं तो चलो banknifty का एग्जांपल लेते हैं, क्योंकि banknifty में बहुत सारे लोग ट्रेड करते हैं। तो banknifty में जो एटीएम स्ट्राइक प्राइस है, ठीक है, कौन सा स्ट्राइक प्राइस, एटीएम वाला जो पहला स्ट्राइक प्राइस है कॉल और पुट का, उसको आपको लेना है, ठीक है, उसको लेना है। और उसको जैसे आप ले रहे हो तो आपको क्या करना है, उसमें देखना है कि लाइक मार्केट में जो कैंडल का हाई, मतलब समझो ये कैंडल है, ठीक है, नहीं तो ये बड़ा वाला कैंडल पकड़ते हैं, समझो ये कैंडल, समझो आपने कॉल ले लिया, अभी आपको यहाँ पे कॉल खरीदना है क्योंकि यहाँ पे देखो 50 के अबव है और ये कैंडल भी अबव उसके है, तो ये एक सक्सेसफुल एंट्री है, तो यहाँ पे आप कॉल खरीद रहे हो। तो आपको क्या करना है, कॉल कौन से भाव पे खरीदना है, एटीएम का जो स्ट्राइक प्राइस रहेगा उसका जो, देखो कैसे रहता है ना मार्केट कैसे चलता है आपको भी पता है, आपको थोड़ा सा यहाँ पे ऑप्शंस में दिमाग लगाना पड़ेगा। क्यों दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि ऑप्शन आप खरीदोगे तो वहाँ पे एक प्रीमियम डीके की चीज़ है, तो आपको आप डायरेक्शन तो पकड़ लोगे ये इंडिकेटर के वजह से, बट आपका दिक्कत होगा प्रीमियम डीके, ये आपका बड़ा दिक्कत होगा। तो अभी उससे बचने का मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। ये दो से आपको पता चल गया कि डायरेक्शन कैसे पता करें। मैं आपको एक और एक चीज़ चीज़ बताने वाला हूँ जिससे आपको आइडिया आ जाएगा कि प्रीमियम डीके से कैसे बचे, ठीक है। तो अभी आपको क्वेश्चन समझ में आया कि कैसे बचना है, तो अभी मैं आपको बताऊंगा। देखो अभी ये कैंडल पे आपका सक्सेसफुल एंट्री हो रहा है कॉल पे, एटीएम का कॉल, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि जो स्टॉप लॉस कहाँ पे रहेगा इसका, अभी समझो मार्केट ऐसे ऐसे चल रहा है, ठीक है, तो ऑप्शन का स्ट्राइक प्राइस भी ऑलमोस्ट ऐसे ऐसे ही चल रहा है। तो समझो आपने ये कैंडल के समझो समझो सौ रुपया तभी भाव रहेगा उसका, banknifty का एग्जाम्पल ले लो, तो आपको सौ पे खरीद लेना है। और आप स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाओगे, जो उसका स्विंग लो रहेगा, वो जो इसका स्विंग लो रहेगा उसके नीचे तीन पॉइंट का बफर लगा लो। banknifty रहेगा तो तीन पॉइंट का बफर लगा लो, nifty रहेगा तो दो पॉइंट का बफर लगा के आप वहाँ पे एसएल पुट कर देना, ठीक है। और समझो अभी आप देखो ये कैंडल हो गया, उसके बाद देखो मार्केट यहाँ तक चला गया, आपको क्या करना है, इतना आपके पास प्रॉफिट आ गया ना, तो आपको जो अपने कॉल खरीदा है उसका जो स्टॉप लॉस है वो कॉस्ट टू कॉस्ट में लगा लो, ठीक है। एंड देखो फिर से नीचे आया वो एंड then ऊपर आ गया। तो आपको क्या करना है, जैसे आपको वन रेस टू टू मिल गया ना, तो आपको क्या करना है, क्वांटिटी कम करना है। समझो आप दो लॉट से ट्रेड कर रहे हो तो आपको क्या करना है, उसको एक लॉट में जाना है, ठीक है, एक लॉट बुक कर देना है और एक लॉट को क्या करना है, ट्रिलिंग स्टॉप लॉस के थोड़ा ऊपर प्रॉफिट लेके जाना है। देखो ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको पता है क्या, क्योंकि आप option buying करने वाले हो, आप ऑप्शन सेलिंग नहीं करने वाले हो। आप ये इंडिकेटर के साथ ऑप्शन सेलिंग करोगे तो मैं आपको कुछ भी नहीं समझाऊंगा, डायरेक्ट जाओ एटीएम का कॉल और पुट जो आपको बेचना है वो बेचो, आप इजीली कमा सकते हो। मार्केट चौपी रहा तो भी कमाओगे, मार्केट ऊपर गया तो आपके डायरेक्शन में और पैसा आएगा, ठीक है। बट जस्ट कि स्टॉप लॉस का जो मेथड है वो सेम रहेगा, जो स्विंग लो रहेगा उसके नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है, जो भी ऑप्शन का स्विंग लो रहेगा उसके नीचे बफर लेके आपको option selling में भी स्टॉप लॉस। मैं ऑप्शन बायर वालों को क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि वहां पे आपका प्रीमियम डीके चीज़ है, वो बढ़ेगा दस पॉइंट और गिरेगा, गिरना रहेगा तो गिरेगा बीस पॉइंट। तो आपको एट द एंड मार्केट का डायरेक्शन आप तो पकड़ लोगे इन, इस इंडिकेटर को और ये STRATEGY को यूज़ करके, बट एट द एंड आपको लॉस ही होगा क्योंकि प्रीमियम डीके। तो आपको थोड़ा स्कैल्पर होना है, आपको ऑप्शन बायर हो तो आपको स्कैल्पर वाला माइंड यूज़ करना है और ये इंडिकेटर यूज़ करना है, तो डेफिनेटली आप एक अच्छा पैसा कमाओगे। तो आपको तीन रूल समझ में आ गए क्या क्या कौन से कौन से रहने वाले, मैं आपको एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। फर्स्ट रूल है ये इंडिकेटर रेड और MACHINE LEARNING का जो इंडिकेटर है वो। सेकेंड जो चीज़ रहने वाली है वो है आरएसआई। आरएसआई में क्या, आरएसआई में बेसिक रूल है कि 50 एक लाइन है, 50 के अबव है और ब्लू लाइन ट्रेड कर रहा है तो आपको बाइंग का ट्रेड करना है। 50 के नीचे ट्रेड कर रहा है आरएसआई तो आपको, और रेड लाइन के नीचे है मार्केट तो आपको सेल करना है। थर्ड जो चीज़ आने वाली है ऑप्शन, आप ऑप्शन बायर हो तो आपको स्कैल्पर बनना है, ऑप्शन सेलर हो तो आपको एसएल पे ध्यान देना है सिर्फ। और जैसे आपका ये देखो यहाँ पे एग्जिट हो गया ट्रेड, आपको यहाँ पे एग्जिट कर देना है। बट बायर आपको थोड़ा कॉशियस रहना है आपके स्टॉप लॉस पे, आपको प्रॉफिट बुकिंग पे, बिकॉज आपका प्रीमियम डी के आपका एक बड़ा दुश्मन है, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें हैं जो आपको समझानी थी, ये MACHINE LEARNING INDICATORS है। इफ़ आप ये तीन चीज़ें अच्छे से एक्वायर कर पाओ तो आप अच्छा खासा यहाँ से पैसा कमाओगे। अभी चीज़ आती है कि ये इंडिकेटर मिलेगा कहाँ पे, ये जो इंडिकेटर है ये स्क्रिप्ट मिलेगा कहाँ पे, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ कंफर्म करता हूँ कि ये इंडिकेटर मेरा खुद का नहीं है, ये किसी और का है। आ, तो ये आपको मिलेगा कैसे, इसका कुछ स्क्रिप्ट है मेरे पास, ठीक है। आ, स्क्रिप्ट आपके साथ मैं शेयर करूँगा, ये जो भी स्क्रिप्ट रहेगा। आपको क्या करना है, नीचे मेरा व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है, व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करना, ठीक है। आपको व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करो, मैं आपको ये स्क्रिप्ट भेज दूंगा। आपको इसका सेटिंग भी बता देता हूँ मैं क्या क्या रहने वाला, क्या क्या। आप ये इसका स्क्रीनशॉट मार लो, ये नंबर्स के, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने फिगर एनेबल कर रखी है, देखो मैं आपको बोला यहाँ पे यूज़ वोलेटिलिटी फिल्टर, ये सारी चीज़ें इस पे ऑटोमेटिक है। Regime filter, threshold, use E M A filter, ये सब आप इसका स्क्रीनशॉट मार लो। आप देखो यहाँ पे यूज़ जो भी ए टी आर वगैरह है इसका सब स्क्रीनशॉट मार लो, क्या क्या मैंने डिसेबल किया है। और मैं आपको इसका कोड दे दूंगा, आपको इसको लगाना है, जो सेटिंग है उसको डिसेबल करना है, एंड देन आप आपके सामने सेम ऐसे जो चीज़ें हैं वो दिखेगी। आर एस आई तो सबको फ्री में पता है क्या है, सब वेबसाइट पर मिलेगा, एंड बाकी चीज़ें तो आपको समझ में आ गई। तो आई होप सबको सब कंसेप्ट समझ में आ गया। तो भी आपको किसी को दिक्कत रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और इफ़ आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना मस्ट है, लाइक करो और आपके जो भी ट्रेडर दोस्त हैं उनके साथ शेयर करो। आई होप आपको ये पूरा वीडियो में मज़ा आया, कुछ नया समझ में आया कि कैसे MACHINE LEARNING के जो कोड्स है वो वर्क करते हैं और कितने अच्छे वे से करते हैं। आप कितने टाइम से लोग सारे सुपर ट्रेंड यूज़ करते हैं, बट सुपर ट्रेंड का ज़माना अभी चला गया है। अभी टेक्नोलॉजी और बड़ी, अ, मतलब डेवलप हुई है, तो उसका डेफिनेटली यूज़ करना है अपने को। एंड ऐसे अच्छे डेली नए नए, अ, स्ट्रैटेजीज पे और नए नए, अ, रूल्स पे आपको कुछ सीखना है तो चैनल सब्सक्राइब करना मस्ट है। तो चलो guys, take care, bye bye, have a nice day ahead.